पपीता एक ऐसा फल है जो हर सीजन में आपको बाजार में असानी से मल जाता है खास बात ये है कि पपीता नाकेवल पका हुआ बलकी कच्चा भी आप खा सकते हैं इसलिए नाकेवल आप फल के रूप में बलकी सबसी के रूप में भी खा सकते हैं ये स्वाद में बहतरीन होता है साथ ही कई पोशक पत्वों से भरपूर होता है लेकिन क्या आपको पता है सेहत के लिए बहतरीन होने के बावजूद पपीते का सेवन कई चीजों के साथ नहीं करना चाहिए ऐसा करना आपकी सेहत के लिए खातक हो सकता है तो चलिए आपको बताते हैं कि केंग चीजों के साथ पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए पपीता और दही एक साथ या फिर पपीता खाने के कुछ तेर बाद दही नहीं खाना चाहिए ऐसा इसलिए क्यूंकि दोनों की तासीर अलग-अलग होती है पपीता गर्म होता है और दही ठंडी होती है इसलिए दोनों साथ खाना नुकसान दायक हो सकता है पपीता और निम्बू एक साथ नहीं खारना चाहिए क्योंकि ये सेहत पर भारी पड़ सकता है पपीता खाने के बाद या फिर उसके साथ खटी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए संत्रा स्वात में खटा होता है ऐसे में पपीते के साथ या फिक्तुरंत बाद आपको ऐसी चीजे नहीं खानी चाहिए क्यूंकि इससे स्वास्त संबंधी परिश्वानी हो सकती है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जवानकारियों के लिए बोल्ड स्काय को सब्सक्राइब करना ना भूले